ये जनवरी का महीना एक तारीख पिछले 28 साल से आप जानते हैं जो जन आट्टिमंच पे हमला हुआ था यहीं गाजियाबाद में, साहिबाबाद में जिसमें सफ्तर की हत्या हुई थी और एक हमारे मजदूर साथी राम बहादूर की हत्या हुई थी उससे ये जनवरी का मही जनवरी का महीना शुरू होता है और दरसल आज का दिन दो जनवरी ये दरसल सफ्तर की तैथा अनिवरसरी है तो इसलिए हमने जेहन यूस्यू से रिक्वेस्ट किया कि हमें सबसे पहले मौका दें यहां नाटक करने का ताकि हम इसके बाद में जो हमारी अपनी जो सब्तर को याद करने वाली उसमें हम जा पाएं लेकिन साथ ही साथ ये जनवरी का महीना आपको याद होगा रोहित वेमुला के साथ भी जुड़ता है अभी साल होने को आया है हाइदराबाद में क्या हुआ वो आप सब लोग जानते हैं हमें आपको कहने की जरूरत नहीं ह जन्नाटे मंच हमेशा से जो संघर, शील, मजदूर, छात, किसान, महिलाएं, हिंदुस्तान भर में हम उन सब के साथ रहे हैं जे एन्यू में कई दशकों से हमने नाटक किये हैं चालेश साल हो गए हमें यहां नाटक करते हुए तो इसलिए जे एन्यू के इंसाइडर हैं हम, यह वी सी साथ नहीं जानते हैं जब हम यहां पर आये थे पहली बार नाटक करने के लिए, तो यहां पर यह एड्मेन ब्लॉक वगरा कुछ नहीं था डाउन कैमपस, अब कैमपस हुआ करता था, यहां प्रोफिसर पत्नाइक बैठे हो नहीं याद होगा बहुत छोटा सा कैमपस हुआ करता था, इस कैमपस का चप्पा चप्पा हम जानते हैं तो यह हमारा अपना घर लगता है हमें, हमारा अपना कैमपस लगता है और इसलिए उसी जजबे के साथ आज हम आपके बीच में आए हैं आपके अपने हम सफर, आपके अपने हम कदम, आपके अपने कॉमरेड हो करके तो सफतर हाश्मी को याद करते हुए और रोहित वेमुला को याद करते हुए रोहित वेमुला ने जो आखरी खत लिखा था, उसी का टेक्स्ट इस्तमाल करते हुए आज का performance है नाटक कम है एक reading ज्यादा है तो इन लफजों के साथ एक बार फिर आप सब के साथ एक चुटता जाहिर करते हुए जन्ना अट्टे मंच पेश करता है जन्ना अट्टे मंच पेश करता है आपके बीच में the last letter I always wanted to be a writer a writer of science like like Carl Sagan at last this is the only letter I am getting to write for one last time Jai Bheem I have forgot to write the formalities no one is responsible for my this act of killing myself O Mrittu तुम दोड़ती चलियाओ इस सपाथ रास्ते पर मुझसे चंद कदम दूर उस बर्गत के नीचे जहां मुझे अपने पुर्खो ही की तरह प्रतारित किया गया था जरा रुको तुम वहाँ ठक गई होंगी दोड़ते भागते फिर मेरी प्रतारना का एहसास करो अगर हो जाए तुमे इसका थोड़ा भी भान तु जब चाहो उसी वेट से दौरती चलियाना तुम मेरे पास Letter from Rohit Vemula 18th December 2015 to the Vice Chancellor Hyderabad Central University Subject, Solution for Dalit Problem Sir, by seeing your commitment I am tempted to give two suggestions First, please serve 10 mg sodium aside to all Dalit students at the time of admission with direction to use when they feel like reading Ambedkar Second, supply a long rope to the rooms of all Dalit students from your companion the great Chief Warden As we, the scholars, PhD students have already passed that stage and already members of Dalit self-respect movement and unfortunately, we here are left with no easy exit it seems Hence, I request Your Highness to make preparations for the facility Youth in Asia for students like me जब भी मैंने किसी घने वरिक्ष्नी चाहों में बैठ कर घड़ी पर सुस्ता लेना चाहा, मेरी कानों में भयानत चीट सारे गूजने लगी, जैसे हर टहनी पे लटकी हो लाखो लाशे, जबीन पर पड़ा हो शंबूग का कटा सर, मैं उदकर भागना चाहता हूँ, शंबूग का सर मेरा रास्ता रोक लेता है, चीक चीक कर कहता है, युगो युगो से पेड़ पर लटका हूँ, बार बार राम ने मेरी हत्या की है, यहाँ गली-गली में राम है, शंबूग है, द्रोड है, एक लव्य है, फिर भी सब खामोश है, शंबूग तुम्हारा रक्त जमीन के अंदर समा गया है, जो किसी भी दिन बाहर फूटेगा, जोला मुखी बनकर, I always wanted to be a writer, a writer of science like Carl Sagan, at last, this is the only letter I am getting to write, I loved science, stars, nature, but then I loved people. नूँ अधेरे बुहारे गई सड़क पे जो चमक है, वो मैं हूँ, कुशल हातों से तराशे गए, खिलोनों को देखकर, बच्चे पुलकित होते हैं, बच्चे के चेहरे पर जो पुलक है, वो मैं हूँ, खेत की माती से उखते अन्य की खुश्पू, मैं हूँ, जिसे ज़ाड पोचकर भेज देते हैं वे उनके घरों में, भूलकर अपने घरों में भूख से बिलबिलाते बच्चों का रुदन, रुदन में जो भूख है, वो मैं हूँ, पेडों में नदी का जल, धूप हवा में श्रमिक शोणित गंद, पाड में भैगई छोपडी का दर्द, सुखे में दरखती धर्थी का बाजबन, मैं हूँ, सिर्फ मैं, I loved science, stars, nature, but then I loved people, without knowing that people have long since divorced from nature, our feelings are second-handed, our love is constructed, our beliefs colored, our originality valid through artificial art. It has become truly difficult to love without getting hurt. Letter from the Minister for Labour to the Minister for Education, 17th August 2015. Dear Shri Mati Smriti Zubini Rani Ji, Hyderabad University, a central university in the recent times, has become a den of casteist, extremist, and anti-national politics. This could be visualized from the fact that when Yakub Menon was hanged, a dominant students' union, Ambedkar Students' Association, has held protests against the execution. and when Shri Sushil Kumar, President ABVP, in the campus, protested against this, he was manhandled. And Madam, what is more tragic, is that the university administration, has become a mute spectator, to such events. Yeh too Salik chalne lage, pao ka kuch karo, yeh too Salik dhore ne lage, pao ka kuch karo. Is liyeh kiwaan kiya tha band, lagaya tha tala, phir bhi, yeh too Salik ghusne lage, pao ka kuch karo. Is liyeh too baad rakhi thi, चोटी हाथ में ली थी सोटी फिर भी ये साले पकने लगे पाओ का कुछ करो Madam, I earnestly hope under your dynamic leadership things would change in the campus for better Yours sincerely, Bandaarud Attatre Letters sent from the Education Ministry to the officials of Hyderabad Central University on 3rd September 2015, 24th September 2015, 20th October 2015 and 19th November 2015 It is requested that issues raised by Honorable Minister of State may kindly be examined It is requested that the same may kindly be expedited to enable the ministry to reply to Minister of State I would appreciate if you could kindly look into the matter personally and get the facts provided at the earliest to enable the ministry to submit and reply to the Minister of State It is therefore requested that the same may kindly be expedited to enable the ministry to reply to Minister of State Yours faithfully, under Secretary to the Government of India The value of a man was reduced to his immediate identity and nearest possibility to a vote, to a number, to a thing Never was a man treated as a mind as a glorious thing made up of stardust in every field in studies, in streets, in politics and in dying and in living I am writing this kind of letter for the first time My first time of a final letter Forgive me if I fail to make sense Maybe I was wrong all the while in understanding world in understanding love, pain, life, death There was no urgency but I was always rushing desperate to start a life All the while some people, for them life itself is curse My birth is my fatal accident In the past, there was no point My life tuttoood There was no shame There was no cost There was no이고 There was no shit There was no prison There was no suicide There was noена There was no cop There was also neighborhood by the fewonicfans People will alter them Nothing There was nothing It took us Theакuesto तोल था, जहन नस नस में भरी जाती ती, जाती अ हींता, शब्दों की खुटी में खोल कर। I can never recover from my childhood loneliness, the unappreciated child from my past. I'm not hurt at this moment, I'm not sad, I'm just unconcerned about myself. That's pathetic and that's why I'm doing this. People may dub me as a coward and selfish or stupid once I'm gone. I'm not bothered about what I'm called. I don't believe in after-death stories or ghosts or spirits. If there is anything at all I believe, I believe that I can travel to the stars and know about the other words. If you who is reading this letter can do anything for me, I have to get seven months of my fellowship, 1 lakh and 75 thousand rupees. Please see to it. Please see to it that my family is given this. I have to give some 40 thousand to Ramji. He never asked them back. But please pay that to him from that. I don't mind. I don't mind. I don't mind. Let my funeral be silent and smooth Behave like I just appeared and gone Do not shed tears for me Know that I am happy dead than being alive Umanna, I am sorry to use your room for this Letter from Carl Sagan's wife, Anne To read Rohit's suicide note And to learn the details of his predicament Is to get a vivid inkling of the actual cost of bias to our civilization If we could somehow quantify the totality of lost contributions And innovations as a result of prejudice I believe we would find it staggering I am trying to find something hopeful In an otherwise heart-breaking example Of needless suffering and squandered potential Truly, Anne Would not live with송, Anne To our mission is to look at the